Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं इस मंथ के आए हुए नए जॉब वैकेंसीज के बारे में, जिसमें पाँच से छः बिल्कुल नए नोटिफिकेशन आउट हो चुके हैं। वन बाय वन सबका डिस्कस करने वाले हैं, कौन कौन से डिपार्टमेंट का नोटिफिकेशन है, कौन कौन सी वैकेंसी आउट हुई है, पोस्ट वाइज क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है। सबसे अच्छी बात यहाँ पे यह है कि ऑल इंडिया के लिए सारी की सारी वैकेंसीज हैं, आप ऑल इंडिया से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, मेल एंड फीमेल दोनों ही। हर नोटिफिकेशन का एक एक करके आपको डिटेल में बताने वाली हूँ, खासतौर पे सिलेक्शन कैसे होनी है हर एक नोटिफिकेशन के लिए और अप्लाई प्रोसीजर क्या है, अप्लाई कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप, ताकि कोई प्रॉब्लम आपको फेस ना करनी पड़े। तो वीडियो का हर एक पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए मैं आपको हमेशा बोलती हूँ चैनल को सब्सक्राइब रखा कीजिए, क्योंकि कोई भी लेटेस्ट वैकेंसीज आती है उसकी इन्फॉर्मेशन मैं आपको डिटेल अपडेट के साथ हमेशा बताती हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, ताकि इसके बाद जो चैनल पर वीडियो आ रही है उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा। और ये जो नोटिफिकेशन पाँच से छह हम डिस्कस करने वाले हैं, मैंने आपको पहले ही बताया ये मेल फीमेल दोनों के लिए है और इंडियन सिटीजन कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। हर चीज को ब्रीफ में कवर करते जाएंगे। पहले फर्स्ट नोटिफिकेशन का आपको बताऊंगी कौन से डिपार्टमेंट का है, क्या एलिजिबिलिटी है, पोस्ट वाइज क्या रिक्वायरमेंट है, सिलेक्शन कैसे होनी है, ज्वाइनिंग कैसे मिलने वाली है, किस स्टेप को आपको इग्नोर नहीं करना है अप्लाई करते वक्त, वो भी ध्यान से समझना कौन से स्टेप है जिसको ध्यान में रखते हुए आपको अप्लाई करना है। वीडियो का हर पार्ट इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक देखना, प्यारा सा लाइक कर देना, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, इसी तरीके से चाहते हैं हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल वाली ऑप्शन पे क्लिक करना। इससे आपको बेनिफिट होगा, जब अगली वीडियो मैं चैनल पे अपडेट करूंगी आपको उसी वक्त नोटिफिकेशन आ जाएगा। इसके अलावा भी और काफ़ी सारे डिपार्टमेंट की वैकेंसीज आ गई है, जिसके लिए हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot Clori dot com, वहाँ पे विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर आप अप्लाई कर सकते हैं। हमारी ऑफिशियल साइट का लिंक सीधा डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है। आपको बेनिफिट ही होगा अगर हमारी ऑफिशियल साइट को सीधा गूगल पे टाइप कर लेंगे, आपको कुछ सेकंड में यहाँ पे वेबसाइट देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप अपनी कैटेगरी वाइज वैकेंसी देख सकते हैं, अपने लोकेशन वाइज भी वैकेंसीज को देख के यहीं से सिंगल क्लिक करके आप इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। चलिए ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, सीधा बात करेंगे लेटेस्ट आए हुए पाँच से छः नोटिफिकेशन के बारे में, वन बाय वन कवर करेंगे नोटिफिकेशन के बारे में डिपार्टमेंट वाइज, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, प्यारा सा लाइक कर देना, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। एक और आपके लिए गुड न्यूज़ है, एक अमेजोन की वैकेंसीज आ गई है, फ्लिपकार्ट की। तो वो दोनों वीडियोस आ रही है हमारे second YouTube channel Meet Sharma channel पे। आपने यूट्यूब में टाइप करना है, आपको पहले नंबर पे चैनल मिल जाएगा। तो ये दोनों वीडियोस वहीं पे आ रही है, जाके सब्सक्राइब कर लेना। फिलहाल हम बात करें यहाँ पे लेटेस्ट फाइव टू सिक्स नोटिफिकेशन के बारे में, जिसमें एक एक करके बात करते हैं कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है। तो इसमें सबसे पहला जो नोटिफिकेशन है वो आपका इंडिया पोस्ट का मोस्ट अवेटेड नोटिफिकेशन था ये पोस्ट ऑफिस के लिए। यहाँ पे मेल एंड फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं ऑल इंडिया से। जॉब लोकेशन भी आपके यहाँ पे क्रॉस इंडिया ही है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अप्लाई करना है ऑनलाइन, कोई अदर मोड अप्लाई करने का नहीं है।
सैलरी की बात करें 18,000 से 81,000 सैलरी है। टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अगर बात करें इसमें पोस्ट कौन कौन सी है, तो पहली जो पोस्ट है मेल गार्ड की है, पोस्टमैन, मल्टीटास्किंग स्टाफ की है। मेल गार्ड के लिए यहाँ पे लेवल फोर की सैलरी आपकी है जो कि आपकी पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ है। पोस्टमैन के लिए लेवल थ्री के अकॉर्डिंग है जो कि इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ। मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए आपकी एटीन थाउजेंड से fifty six thousand nine hundred salary है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें ओवरऑल आपकी जो सैलरी है वो आपकी एटीन थाउजेंड से एटी वन थाउजेंड वन हंड्रेड तक है। अलग अलग पोस्ट वाइज ये वेरी करती है जो मैंने आपको पहले बताया भी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं ऑल इंडिया से, मेल फीमेल दोनों की वैकेंसीज हैं, दोनों यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट वाइज एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें, पहले जो है मेल गार्ड, इसके लिए ट्वेल्थ ग्रेजुएट दोनों अप्लाई कर सकते हैं। पोस्टमैन के लिए ट्वेल्थ ग्रेजुएट दोनों, मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए tenth pass even twelfth pass भी यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, एलिजिबिलिटी मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है। सिलेक्शन की बात करें, यहाँ पे मेरिट बेस्ड आपकी सिलेक्शन हो रही है, क्वालिफिकेशन के मार्क्स के अकॉर्डिंग मेरिट लगेगी, उसके बेसिस पे सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है। फी आपकी अनरिजर्व के लिए है हंड्रेड रुपीज़ जो कि मेल के लिए है, जो आपको ऑनलाइन पे करनी है, debit card, credit card, net banking से आप पे कर सकते हैं। फीमेल के लिए कोई फी नहीं है, अदर जो रिजर्व कैंडिडेट है उनके लिए भी कोई फी नहीं है। यहाँ पे ऑल मेल फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट इस नोटिफिकेशन के लिए मिनिमम एटीन, मैक्सिमम आपकी ट्वेंटी सेवन है, लेकिन ये आपकी जो जाएगी मैक्सिमम जो है फोर्टी टू के अराउंड जाएगी, क्योंकि इसमें अलग अलग कैटेगरी वाइज रिलैक्सेशन भी है, जहाँ पे अनरिजर्व्ड के जो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी है उनके लिए भी रिलैक्सेशन यहाँ पे आपको अलग अलग कैटेगरी वाइज मिल रहा है, वो आप यहाँ पे देख के अप्लाई कर सकते हैं। इधर आपको ये स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करने की वीडियो है, इसको भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे डायरेक्ट आपकी ये सिलेक्शन है तो आप इस वीडियो को चेक कर सकते हैं। ये तो है पहला नोटिफिकेशन। अब बात करते हैं सेकंड नोटिफिकेशन के बारे में, जो कि डीआरडीओ की तरफ से बिल्कुल नया नोटिफिकेशन आया है। Defence research and development organisation की तरफ से ये नोटिफिकेशन है, जहां पे दो नोटिफिकेशन आए हैं डीआरडीओ की तरफ से। एक नोटिफिकेशन आया टेंथ ट्वेल्थ वालों के लिए, एक आ चुका है ग्रेजुएट के लिए। ध्यान से समझिएगा, ये जो पहला नोटिफिकेशन है इसमें आपके सिक्सटी फाइव थाउजेंड प्लस सैलरी है। नोटिफिकेशन ये रिलीज हो चुका है, विद इन ट्वेंटी वन डेज आपको अप्लाई करना है, चाहे आप टेंथ ट्वेल्थ वाली वैकेंसी के लिए अप्लाई करें चाहे ग्रेजुएट वालों के लिए। यहाँ पे कोई एग्जाम नहीं है और फ्रेशर्स अप्लाई यहाँ कर सकते हैं, ठीक है। तो विदाउट एग्जाम आपके यहाँ सिलेक्शन है तो डेफिनेटली फी भी कोई नहीं है, चाहे आप रिजर्व कैंडिडेट है चाहे अनरिजर्व कैंडिडेट है, फ्री में आपको अप्लाई करना होगा। तो नेक्स्ट अगर एप्लीकेशन फ़ी के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, कोई फी नहीं है, ठीक है। एज इसके लिए मैक्सिमम ट्वेंटी एट है, मिनिमम एटीन है, ठीक है। Plus relaxation as per norms यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है, जिसमें एस सी एस टी को पाँच साल का, ओबीसी को तीन साल का। सिलेक्शन की बात करें यहाँ पे जो टेंथ ट्वेल्थ वाली वैकेंसीज है उसमें आपके इंटरव्यू भी कोई नहीं है, सिर्फ क्वालिफिकेशन के मार्क्स के अकॉर्डिंग मेरिट लगेगी, उसके बेसिस पे सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है। और जो ग्रेजुएट वाली वैकेंसी है उसमें आपके इंटरव्यू है, पर्सनल इंटरव्यू पे सीधा इन्होंने बुलाया है, उसके बेसिस पे सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग आपकी होने वाली है। इसमें वैकेंसीज की बात करें जूनियर रिसर्च फेलो की है, और रिसर्च एसोसिएट की पोजीशन के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट में आपको रिक्वायर्ड लिंक मिल जाते हैं नोटिफिकेशन पीडीएफ डाउनलोड का, ठीक है। सेकंड आपको एप्लीकेशन फॉर्म का, ठीक है। जो ग्रेजुएट वाली वैकेंसीज है उसके लिए अलग आपको लिंक मिल जाएगा यहीं पे, और जो टेंथ ट्वेल्थ वाली है उसके लिए अलग से लिंक मिल जाएगा, जहाँ पे नोटिफिकेशन के साथ फॉर्म अटैच किया उसको डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकालना, अच्छे तरीके से फिल करके बस इनके एड्रेस पे आपको सेंड कर देना है। अगर आप टेंथ ट्वेल्थ वाले के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जो ग्रेजुएट वाली है उस फॉर्म को आपको फिल करना है और अपने रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट जिसमें क्वालिफिकेशन के डॉक्यूमेंट है, लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ है, उसको साथ में आपको अटैच करके अपने इंटरव्यू पे साथ में लेके जाना है। ये सेकंड नोटिफिकेशन हो गया। अब बात करते हैं थर्ड नोटिफिकेशन के बारे में। बिल्कुल नया नोटिफिकेशन है आपका ए ए आई की तरफ से, मतलब एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से नोटिफिकेशन है। यहाँ पे मेल फीमेल इनवाइटेड अप्लाई कर सकते हैं ऑल इंडिया से, परमानेंट आपकी ये जॉब रहने वाली है, ठीक है। यहाँ पे देखिए रेगुलर जॉब है आपकी, ऑनलाइन ही अप्लाई करना है, कोई अदर मोड अप्लाई करने का नहीं है। सैलरी आपकी यहाँ फोर्टी थाउजेंड से वन लाख फोर्टी थाउजेंड तक आपकी यहाँ पे सैलरी है, तो आप उसके अकॉर्डिंग यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करें आपकी अदर डिटेल्स की, जिसमें देखिए जो आपकी एज है मिनिमम एटीन, मैक्सिमम twenty seven plus relaxation OBC को तीन साल का, एस सी एस टी को पाँच साल का है। अदर्स के लिए अगर हम यहाँ बात करें उनको एज पर नॉर्म्स यहाँ रिलैक्सेशन मिल रहा है। अनरिजर्व कैटेगरी के लिए फ़ी की बात करें थ्री हंड्रेड है। रिजर्व कैंडिडेट जो एस सी एस टी है उनके लिए कोई फ़ी नहीं है। इवन फीमेल कैटेगरी, किसी भी कैटेगरी से फीमेल अप्लाई कर रहे हैं तो उनके लिए कोई फ़ी नहीं है, फ्री में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे 490 प्लस वैकेंसी है जो यहाँ पे रिलीज हुई है। ये आपको इधर वीडियो मिल जाएगी, यहाँ इस वीडियो में मैंने आपको डिटेल में समझाया अप्लाई स्टेप बाय स्टेप आपको कैसे करना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे अप्लाई कर लेना है। और इस नोटिफिकेशन के लिए जो ये ए आई का नोटिफिकेशन है, परमानेंट जॉब है, बट इसमें आपका कोई एग्जाम नहीं है, डायरेक्ट आपकी सिलेक्शन हो रही है, मार्क्स के अकॉर्डिंगली आपकी ये मेरिट लिस्ट आएगी इनकी ऑफिशियल साइट पर, उसी के बेसिस पे सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है। ये तो हो गया आपका थर्ड नोटिफिकेशन। नेक्स्ट हम बात करते हैं फोर्थ नोटिफिकेशन के बारे में, उसके बाद आपको बताऊंगी फिफ्थ नोटिफिकेशन के बारे में। फोर्थ आपका जो ये जो नोटिफिकेशन है ये आपका बिल्कुल नया आया है आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से। इस बार इन्होंने ये जो वैकेंसी आउट की है फ्रेशर्स पे बहुत ज़्यादा फोकस किया है। फ्रेशर्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, परमानेंट आपकी आईसीआईसीआई बैंक में जॉब है, आपके नियर बाय ही जॉब लोकेशन आपकी इसमें रहने वाली है। तो यहाँ पे कोई फ़ी नहीं है, कोई एग्जाम नहीं है, चाहे आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, इन वैकेंसीज के लिए हर कोई अप्लाई कर सकता है। मिनिमम एज एटीन, मैक्सिमम फोर्टी एट के अराउंड भी है, ये आपकी पोस्ट वाइज वेरी करता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे अप्लाई यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। अप्लाई शुरू हो चुका है, ऑल इंडिया से आप अप्लाई कीजिए, मेल एंड फीमेल दोनों ही। नेक्स्ट यहाँ पे प्रोफाइल के बारे में बात करें, काफ़ी टाइप की वैकेंसी इस बार आउट हुई है, जिसमें जो पहली वैकेंसी है यहाँ पे डेबिट मैनेजर की है और आरएम की फ्रेशर्स की वैकेंसीज भी यहाँ पे है, ठीक है। जहाँ पे आपका रिलेशनशिप मैनेजर की ये वैकेंसीज है, अलग अलग डिसिप्लिन वाइज है। उसके बाद ऑपरेशंस के लिए है रिलेशनशिप मैनेजर ऑटो, ठीक है, पर्सनल लोन के लिए है, बिजनेस लोन ग्रुप के लिए है, प्रिविलेज बैंकर की वैकेंसीज हैं, अकाउंट्स मैनेजर की वैकेंसीज है ट्रांजैक्शन बैंकिंग के लिए। उसके बाद deputy branch manager and other vacancies है जो यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से रिलीज हुई है। मैंने आपको पहले ही बताया ये आपके घर के पास ही जॉब लोकेशन इसमें रहने वाली है और विदाउट एग्जाम आपके यहाँ पे सिलेक्शन है। सबसे अच्छी बात तो ये है। और इन वैकेंसीज में आपकी सैलरी भी बहुत बढ़िया रहने वाली है। डिस्क्राइब तो नहीं है बट जिस तरीके से अपडेट आया है जो आपकी एंट्री लेवल प्रोफाइल भी, अगर आप फ्रेशर्स भी एज ऑफ अप्लाई कर रहे हैं तो अराउंड आपके यहाँ पे twenty four thousand salary minimum रहेगी। मैक्सिमम आपके देखिए पोस्ट वाइज वेरी करता है, जिस पोस्ट के लिए एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है उनके लिए सिक्सटी थाउजेंड तक भी हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें एलिजिबिलिटी, यहाँ पोस्ट वाइज अलग अलग है, वो आप अपने अकॉर्डिंग चेक कर सकते हैं। इसके लिए अगर सिलेक्शन की बात करें, आपके यहाँ पे पर्सनल इंटरव्यू है, ग्रुप डिस्कशन और उसी के बेसिस पे आपके यहाँ सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है। पर्सनल इंटरव्यू आपके नियर बाई ही होने वाली है। अगर आपकी प्रोफाइल शॉर्ट लिस्टेड होती है आपको कॉल आएगी सीधा एचआर की तरफ से, ठीक है। फी यहाँ पे देखिए हर कैटेगरी वाइज मैंने मेंशन किया, कोई फी पे नहीं करनी है। इधर आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप अप्लाई की ये वीडियो मिल जाती है, इसको आप चेक कर लेना। इधर लास्ट में आपको अप्लाई ऑनलाइन के लिंक मिल जाते हैं, उसको चेक करके आप अप्लाई कर लेना। अब ये तो है फोर्थ नोटिफिकेशन। अब बात करते हैं फिफ्थ नोटिफिकेशन के बारे में, जो कि बिल्कुल नया नोटिफिकेशन है आपका इंडियन रेलवे की तरफ से। जी हाँ, इंडियन रेलवे की तरफ से ये जो वैकेंसीज है ऑल इंडिया के लिए नहीं है, बिल्कुल आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, मेल एंड फीमेल दोनों ही। अप्लाई सिर्फ ऑनलाइन करना है, कोई भी अदर प्रोसीजर या फिर अदर मोड अप्लाई करने का नहीं है। ऑल इंडिया मेल फीमेल के लिए वैकेंसी है। Age limit minimum eighteen, maximum thirty आप अप्लाई कीजिए। प्लस आपको रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल रहा है, बहुत अच्छा रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल रहा है क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है, जहाँ पे ओबीसी को तीन साल का है, एस सी को पाँच साल का, अदर रिजर्व कैटेगरी के लिए अलग से रिलैक्सेशन आपको मिल रहा है। एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे एप्लीकेबल है 500 है। देखिए यहाँ पे अनरिजर्व के लिए, जिसमें जनरल एंड ओबीसी दोनों के लिए सेम फ़ी है। फीमेल के लिए 250 एप्लीकेशन फ़ी है, एससी एसटी एंड अदर्स के लिए भी 250 एप्लीकेशन की फ़ी है। देखिए फीमेल किसी भी कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हो, कोई फ़ी आपको यहाँ पे जो फ़ी है आपकी वो टू फिफ्टी रुपीज़ ही रहने वाली है, मतलब जो अनरिजर्व की है वो नहीं आपकी रहेगी। आप किसी भी कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हैं, जो रिजर्व कैटेगरी के लिए फ़ी है वही फीमेल के लिए फ़ी है। लेकिन आप चाहे रिजर्व कैटेगरी से अप्लाई करें चाहे अनरिजर्व डे, फ़ी आपके यहाँ पे बिल्कुल रिफंडेबल रहने वाली है जब आप अपना सीबीटी एग्जाम दे देते हैं, क्योंकि इसमें जो सिलेक्शन है आपकी ना वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो रहा है। जब आप अपना सीबीटी एग्जाम दे देंगे उसके बाद आपको ये फ़ी जो है आपकी रिफंड हो जाती है बैंक चार्जेस कटने के बाद, ठीक है। सीबीटी एग्जाम के बाद रेलवे के ऑफिस साइट पे एक लिंक आता है, आप अपनी डिटेल्स फिल करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपके अकाउंट में ही आपको फ़ी रिफंड हो जाती है जितने भी बैंक चार्जेस होंगे वो कटने के बाद, ठीक है। सीबीटी एग्जाम बेस्ड आपकी यहाँ सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें इसमें क्या क्या अदर रिक्वायरमेंट्स है, तो यहाँ पे सबसे पहले एलिजिबिलिटी टेंथ ट्वेल्थ आईटीआई अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका होगा।
प्रोफाइल के बारे में बात करें, यहाँ पे टेक्नीशियन की पोजीशन के लिए वैकेंसी है 9000 प्लस वैकेंसी। लास्ट में आपको ये नोटिफिकेशन PDF का लिंक मिल जाएगा, क्लिक करेंगे नोटिफिकेशन रीड कर सकते हैं। सेकंड आपको अप्लाई का लिंक मिल जाएगा, क्लिक करेंगे यहाँ पे अपने आप को रजिस्टर करके आप लॉगिन करके इन वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट में आपको ये दो लिंक मिल जाते हैं, जो इसके अलावा वैकेंसी आई है उसकी इन्फॉर्मेशन लेके आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। मैंने आपको ना अभी देखिए जो नोटिफिकेशन बताए हैं, पाँच के पाँच नोटिफिकेशन बताए हैं, जिसमें जो पहला नोटिफिकेशन है उसके लिए अभी शॉर्ट अपडेट आया है, अप्लाई अभी शुरू होगा। बाकी सबके लिए अप्लाई यहाँ पे शुरू हो चुका है। लिंक मैंने आपको सारे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, हमारी ऑफिशियल साइट को एक्सप्लोर कर लेना। वहाँ पे आपको पहले और दूसरे पेज पे जब आप जाएंगे दोनों पेजेस पे आपको अलग अलग लिंक मिल जाएंगे, अप्लाई आप कर लेना। बाकी ये जो वैकेंसीज आई हुई है, ठीक है, इसके रिगार्डिंग आपको कुछ भी हेल्प चाहिए या कोई समझ नहीं आ रहा या कोई सिलेक्शन प्रोसीजर या किसी एलिजिबिलिटी को लेके कोई डाउट है, कमेंट आप जरूर करना। हमारी टीम बैठी है, डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी। कमेंट आप करेंगे तभी हमें पता चलेगा आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग। तो कमेंट आप ज़्यादा से ज़्यादा किया कीजिए, चाहे वो किसी भी नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग हो, ठीक है, ताकि हमारी टीम आपकी हेल्प कर पाए और आप किसी कन्फ्यूजन में ना रहे। ऐसा ना हो कि नोटिफिकेशन की लास्ट डेट निकल गई बट आप डाउट में ही रह गए। आपने क्लियर जरूर करना है। जो मैंने आपको पाँचों नोटिफिकेशन बताए हैं, चाहे इस नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग कोई डाउट है, चाहे कोई अदर नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग, कमेंट किया करो तो भी हमें पता चलेगा आपको क्या हेल्प चाहिए, ठीक है। इसके अलावा इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज पे फॉलो रखना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। हमारा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन करना, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मैंने आपको बताया अमेजन और फ्लिपकार्ट दो अलग अलग नोटिफिकेशन अभी आए हैं, ठीक है। उन दोनों की वीडियोस हमारे second YouTube channel Meet Sharma channel पे आ रही हैं, इसको जाके अभी सब्सक्राइब करना ताकि कोई भी अपॉर्चुनिटी आपके हाथ से मिस ना हो जाए। और इसके अलावा हमारी जो ऑफिशियल साइट है इसको गूगल पे टाइप करना, आपको पहले नंबर पे साइट मिल जाएगी। जितनी भी लेटेस्ट इसके अलावा वैकेंसी आई है आप उसको यहीं से चेक करके इन वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। आपका कोई भी क्वेश्चन है किसी नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग कमेंट करना।